हमारे धर्म ग्रंथों में कई काम के बारे में बताया गया है जिन्हें करने से जातकों की परेशानियां समाप्त होती हैं। ये काम बहुत सरल हैं जिन्हें कोई भी कर सकता है। कहा जाता है कि अच्छे कर्मों का फल शुभ ही होता है। हालांकि कई बार अच्छे कर्मों के बाद भी व्यक्ति को वो सब नहीं मिल पाता जिसका वह हकदार है। उनका भाग्य साथ नहीं देता। ऐसे ग्रहों के बुरे प्रभाव के कारण होता है। ज्योतिष शास्त्र में कुछ ऐसे कार्यों के बारे में बताया गया है कि जिन्हें प्रतिदिन सुबह के समय करने से लोगों के कष्ट दूर होते हैं। आइए जानते हैं कौन से हैं वो काम। पहला है सूर्य को अर्घ देना। रोज सुबह ये काम करने से आपका सौभाग्य बहुत जल्दी निखर कर आएगा। सूर्य को ग्रहों का राजा माना गया है। सूर्य का संबंध पितरों से होता है, इसलिए रोजाना सूर्य देव को जल अर्पित करने से व्यक्ति को पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। स्नान करने के बाद तांबे के लोटे से जल अर्पित करने से जातकों को हर काम में सफलता मिलती है। समाज में मान सम्मान की वृद्धि होती है। दूसरा, तुलसी में दीपक जलाएं। मान्यता है कि तुलसी के पौधे की पूजा करने से दुर्भाग्य दूर होता है, वह सौभाग्य की प्राप्ति होती है। सुबह उठकर स्नान करने के बाद तुलसी के सामने घी का दीपक जलाना चाहिए। ऐसा करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। इस मंत्र का जाप करें। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सुबह उठते ही व्यक्ति को अपनी हथेलियों के दर्शन करने चाहिए। मान्यता है कि जातक के हाथ में माता लक्ष्मी, देवी सरस्वती और भगवान विष्णु का स्थान होता है। इसलिए सुबह उठने के बाद हथेलियों को जोड़कर मंत्र कराग्रे वसते लक्ष्मी, कर मध्ये सरस्वती, कर मूले तु गोविंद, प्रभाते कर दर्शनम का जाप करें। फिर हथेलियों के दर्शन करें। गायत्री मंत्र से दूर होंगे कष्ट। गायत्री मंत्र बेहद प्रभावशाली है। इस मंत्र का जाप करने से व्यक्ति में सकारात्मक ऊर्जा का विकास होता है, साथ ही दरिद्रता दूर होती है। गायत्री मंत्र का नियमित जाप जातक को सफलता की ओर ले जाता है। शिवलिंग पर कच्चे चावल चढ़ाने से होगी धन की वर्षा। शिवलिंग पर कच्चे चावल चढ़ाने से कई लाभ होते हैं और भगवान शिव की विशेष कृपा दृष्टि प्राप्त होती है। भगवान शिव को लोग अपना आराध्य मानते हैं। उन्हें जगकर्ता और दुखहर्ता के रूप में पूजा जाता है। ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव सृष्टि का संचालन करने के साथ संहारक भी हैं। वहीं भगवान शिव को भोलेनाथ भी कहा जाता है, क्योंकि वो अपने भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं और उन्हें पापों से मुक्ति दिलाते हैं। ज्योतिष के अनुसार ऐसा माना जाता है कि शिव पूजन में यदि आप कुछ विशेष उपाय आजमाते हैं तो शिव की कृपा आपके ऊपर बनी रहती है। हमारे धर्म ग्रंथों में चावल या अक्षत का बड़ा महत्व बताया गया है। मान्यता है कि भगवान शिव के समक्ष रोजाना चावल के पांच दाने चढ़ाने से धन वृद्धि होती है और घर में सुख संपत्ति आती है। आइए ज्योतिषाचार्य एवं वास्तु विशेषज्ञ डॉक्टर आरती दहिया जी ने बताया कि भगवान शिव को कच्चे चावल अर्पित करने से क्या फायदे मिलते हैं। रोली एवं चावल का इस्तेमाल करें। हमारे हिंदू धर्म में पूजा करते समय भगवान शिव को रोली चंदन के साथ चावल भी लगाना चाहिए। यही नहीं, हम पूजा करने वाले जातक को भी रोली के साथ चावल लगाते हैं। हमारी हिंदू संस्कृति में किसी भी शुभ कार्य को करते समय जब हम किसी को तिलक लगाते हैं तो साथ में अक्षत लगाने की परंपरा है। इसका मतलब ये होता है कि आपके मान सम्मान में वृद्धि होती रहे, धन की प्राप्ति हो एवं माता लक्ष्मी की कृपा सदा उस व्यक्ति पर बनी रहे। इस कामना से जब भी हम तिलक लगाते हैं तो साथ में अक्षत यानी कच्चे चावल का प्रयोग जरूर करते हैं। शिवलिंग पर खंडित चावल न चढ़ाएं। अक्षत को पूर्णता का प्रतीक माना जाता है। अक्षत का मतलब होता है जिसका क्षय न हो, इसलिए खंडित चावल शिवलिंग पर नहीं चढ़ाने चाहिए। हमेशा शिव पूजन साबुत चावल के साथ ही करना चाहिए। हिंदू धर्म में चावल का प्रयोग पूजा पाठ में अनिवार्य रूप से किया जाता है। हमारे देवी देवताओं को भी चावल का भोग लगाया जाता है। जब भी हम माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं या भगवान शिव की पूजा करते हैं, तब अक्षत का प्रयोग करते हैं। ऐसी मान्यता है कि अगर पूजा में किसी चीज की कमी रह गई हो तो उसके बदले अक्षत चढ़ाने से उस चीज की कमी पूरी हो जाती है। शिवलिंग पर अक्षत या कच्चे चावल चढ़ाने से घर में धन की वर्षा होती है। ऐसा माना गया है कि चावल चढ़ाने से हमारे बुरे दिन खत्म होते हैं और अच्छे दिन का आरंभ होता है। इससे हमारे सभी दुख दूर होते हैं। शिवलिंग पर रोजाना चावल के पांच दाने चढ़ाने से भगवान शिव प्रसन्न होते हैं एवं अपने भक्तों को धन धान्य से परिपूर्ण करते हैं। ऐसी मान्यता है कि जो व्यक्ति शिवलिंग पर नियम से अक्षत चढ़ाता है उसे धन लाभ की प्राप्ति होती है और उसको सौभाग्य मिलता है।